झलक ने जहाँ इनको कंटेंट दिया है भरपूर, वहाँ ब्लॉगिंग में, वहाँ उसके साथ साथ जो फैमिली आईबी फैमिली है, उसको कुछ नज़दीक भी ले आया है। यानी कि अब हम साथ साथ हैं जो है, वो बहुत ज़्यादा दिखाई देता है। या दूसरे शब्दों में कहिए कि इसको तीनों ब्लॉगर अपने अपने तरीके से निचोड़ रहे हैं। Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। जब से झलक शुरू हुआ है, दोनों मैडम और जनाब का रेगुलर बेसिस पर एक हफ्ते में एक व्लॉग या एक से ज़्यादा व्लॉग आ जाते हैं। उससे पहले अगर झलक से पहले देखें तो महीने में मुश्किल से इनके दो या तीन व्लॉग आते थे। मतलब दोनों ही इतने आलसी हो गए थे कि कुछ भी करते नहीं थे। अब इस समय इनको खूब अच्छा कंटेंट मिल रहा है और दूसरी बात ये कैरियर की भी बात है, तो उसके लिए भी ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि वे कैसी तरीके से इसमें अच्छा रिजल्ट आना चाहिए, जो बेसिकली आने वाले कैरियर के लिए भी उनको फ़र्क डालेगा। मैडम और जनाब ही नहीं, डब्बा भी अपने तरीके से जब तब जो है इस कंटेंट को भुना लेती है। उसको कंटेंट दिखाकर वो भी इस फैमिली के पास आने की या पास दिखाने की कोशिश करती है। देखा जाए तो इस समय जितना रिलेशन से ये हेल्दी दिखाते हैं कि हम एक दूसरे से को बहुत अच्छा प्यार करते हैं, एक दूसरे को बहुत अच्छा समझते हैं, एक दूसरे की केयर करते हैं, उसके अपोजिट चीज़ें दिखाई देती हैं। अभी तो बात कर मैडम का जो नया व्लॉग आया है उसके बारे में बात करते हैं। बात कर रही है कि एक स्पेशल एक्ट किया है जनाब ने, जो कि बिना लिरिक्स के था और म्यूज़िकल एक पोएम की तरह से उन्होंने फ्लोलेस तरीके से अपना परफॉर्मेंस दिया और उसमें वो तारीफ़ करते समय मतलब बिल्कुल ऐसे प्राउड फील करती हैं कि भाई ऐसा मेरे को बहुत अच्छा लगता है और उन्होंने बहुत अच्छा किया, प्राउड फील किया। डेफिनेटली वो जो इससे बहुत आगे जाएंगे। तो आप कहना ये चाहते हैं कि ये जो स्पेशल एक्ट था इसके लिए लिरिक्स के बिना होना और बिना लिरिक्स के वो सब परफॉर्म करना बहुत मुश्किल होता है, ऐसा उनका कहना है। और फिर भी उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से किया है। लेकिन ये अगर हम पहले ही बता चुके हैं कि पिछले पॉडकास्ट में इसका रिव्यू दे चुके हैं कि इसमें काफ़ी हद तक हाथ जो था वो कोरियोग्राफर का प्लस इनकी जो एक्टिंग स्किल है वो उसका था। उसमें डांस कंटेम्प्रेरी था लेकिन उतना ज़्यादा डांस फॉर्म उसके अंदर नहीं था, अगर होता तो शायद कुछ और रिजल्ट होता। और इसमें काफ़ी हद तक जो कोरियोग्राफर है उसकी सोच और उसके जो कंटेम्प्रेरी उसने डांस को प्लान किया है, एग्जीक्यूट किया है, that is very very beautiful. तो अब इसमें वो कह रहे हैं कि वो डिफ़िकल्टी थी, बहुत मुश्किल था। इसी एपिसोड में देखिए उसका संगीता का आया, संगीता का अगर एक्ट देखें तो वो भी बहुत इमोशनल एक्ट था। तीनों जजेस की आंखों में आंसू आ गए उसको देखकर। साथ साथ जो है उन्होंने जो जिस तरह से जो एक्ट किया था उसमें जो डांसिंग थी वो अपनी जगह अलग थी। यानी हम बार बार कहते हैं कि वो उसने अपना नॉन डांसर से डांस का जो शो था या सफ़र था वो बिल्कुल अलग तरीके से तय किया है। वो बिल्कुल भी डांस के आसपास भी नहीं है, उसकी फैमिली में डांस कोई जानता भी नहीं है और अगर कोई डांस कर ले तो वो मतलब एक ऐसा ऑकवर्ड चीज़ मानी जाएगी। That's why जो है उसने ये भी कहा कि मैं अपने पापा को बिना बताए इस चीज़ के लिए आई हूँ। तो यहाँ पर आकर उसने ये डांस फॉर्म शुरू किया, उसको लर्न किया, उसको ऊपर बहुत मेहनत करके उसमें स्किल डेवलप करी और आज निखर के वो एक डांसर की तरह सामने आती है। तो इसमें उसका तो बहुत बहुत बड़ा हाथ है। प्लस उसके बाद में जो दूसरी बात ये है कि जो लास्ट एक्ट था उसका, वो पूरी तरीके से उसके जो भाव भंगिमा थी, यानी कि जिस तरह से फेस की उसने मुद्राएं बनाई और जिस तरीके से उसने एक्टिंग करी उसके ऊपर, वो उससे ऐसा लगता है जैसे कि वो मंझी हुई कलाकार हो। उसने मज़दूर का बिल्कुल ही एक्ट ऐसा किया कि जैसे कि वो लग रहा था कि वही मज़दूर है। तो कुल मिला के ये है कि अगर इस एक्ट की तुलना की जाए जनाब के एक्ट से, तो आपको पता लगेगा कि ये वाला एक्ट उस पर कहीं ज़्यादा भारी है। एक नंबर एक ये कि वो डांसर नहीं है, वो डांसर ना होते हुए भी वो इस मुकाम तक आके पहुंची है, इस सफ़र को आधा जिया है उसने और उसने अब अपनी एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग और एक अच्छे परफॉर्मेंस करने की एबिलिटी डेवलप करी है। दूसरा, उसने इसके साथ साथ एक्टिंग स्किल्स को, यानी कि फेस एक्सप्रेशन को उसने बहुत अच्छे तरीके से समझा है और जिस तरह के भाव होते हैं, यानी कि जो भी भाव रस होते हैं, उसने सब तरीके के अपने फेस के ऊपर लाने की कोशिश करी है। वो चाहे उसने डरावना एक्ट किया हो या फिर उसने कॉमेडी एक्ट किया हो या फिर उसने इमोशंस के ऊपर काम किया हो, उसने हर तरह के एक्ट में उसी तरह की भावभंगिमाएँ यूज़ करी हैं। तो देखा जाए तो वो कहीं ज़्यादा इनसे ऊपर है। वो बात दूसरी है कि उसके जो चाहने वाले हैं वो शायद डांस और इन सबको शायद उतना ज़्यादा देखते नहीं है या वो नहीं है, नहीं तो वो भी बहुत देश के अंदर बहुत मशहूर है। और ये क्योंकि डेली व्लॉगर हैं इसलिए इनके डेली व्लॉग आते हैं, तो इनका डेली टच जो है लोगों के साथ में रहता है और लोग बहुत ज़्यादा अटैच हो जाते हैं। प्लेयर्स जो होते हैं वो जब मेडल जीतते हैं तब सबको पता लगता है कि उन्होंने कितनी मेहनत करी है। तो दोनों का एग्जाम्पल की अगर बात करें तो दोनों बिल्कुल अलग-अलग हैं और उनका जो स्किल है और जो उनकी मेहनत है वो वाकई में काबिल तारीफ़ है। तो प्राउड करने वाली बात वो है मैडम, प्राउड करने वाली बात जिसकी आप बात कर रही हैं वो नहीं है। आज तक आप जो है अपनी व्लॉगिंग और उसके व्यूज़ के चलते आप वोट पाते रहे हैं, जिसकी वजह से यहाँ तक आप आ पहुँचे हैं। अगर उसको साइड में रख दिया जाए तो शायद आपका रिजल्ट जो है कुछ और होता। सेकेंडली, अब जब आ गए हैं दूसरे आपके बराबर के या आपसे ऊपर के व्लॉगर्स आ गए हैं, तब आपको पता लग रहा है कि हाँ अब ये कंपटीशन जो है टफ हो चला है। चलिए दूसरी बात करते हैं। दूसरी बात ये है कि मैडम ने साथ साथ ये कहा कि एक अच्छी बात और क्या हुई, स्पेशल बात क्या हुई कि वहाँ पर डब्बा गई थी और डब्बा ने जाके वो पोएम सुनाई और उस पोएम को सुनाने से पहले मेरे से डिस्कस किया, मैं कैसे करूँ, मैं घबरा रही हूँ, देखो अच्छा भी है, अच्छा लिखा भी है या नहीं लिखा है। और उसके बाद में वहाँ पर जाकर उसने वो पोएम दी और पोएम देने के बाद में जो तारीफ़ करी गई इस बात की कि भाई वो भाई है, भाई भाई जो है उसने बाप के फ़र्ज़ निभाए हैं, या ये कह लीजिए मेरे लिए ये बाप के बराबर है। बड़ा ही गलत ये रिज़ल्ट था। ये मेरे हिसाब से आप अपने बाप को ओवर शेडो कर रही हैं, जो बेसिकली इतना अभी भी ज़िंदा हैं और आपके साथ में हैं और उस कंडीशन में हैं अल्लाह ने उनको मतलब थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रही है तो इसलिए आप उसको इस तरह से डीफेम कर रही हैं। देखा जाए तो उन्होंने किस कंडीशंस में आपको पाला है, दोनों को, भाई बहन को, वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। आप के वो इनकी किस तरह की जॉब थी, कितनी लोअर क्लास उनकी जॉब थी, उसके बाद में उन्होंने इन दोनों को पाला और उसके बाद में जनाब को खुली छूट दे दी कि जाओ जाके बॉम्बे जाके एक्टर बन लो। जबकि नॉर्मली घरों में ऐसा होता है कि भाई चलो खाओ कमाओ और हमारे को भी जो है मुक्ति दो कि हम जो है इतनी मेहनत कर चुके हैं, अब तुम्हारा फ़र्ज़ बनता है, अब तुम कमाओगे। तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, उन्होंने जो है यहाँ पर भेजा और भेजने के बाद में फिर वो यहाँ पे स्ट्रगल करा, उन्होंने जो भी किया उसके लिए उनको पूरा पैसा ये सब चीज़ें प्रोवाइड करी, खुद मुश्किल में रहे होंगे। तो आप अपने पिता को इस तरीके से ओवर शेडो कैसे कर सकते हैं? भाई भाई होता है, जब आ, कोई ऐसी कंडीशन आती है तो भाई पिता के फ़र्ज़ ज़रूर निभा सकता है, उसके तरफ से वो काम कर सकता है, पर पिता पिता होता है, उसका जो है बदला बिल्कुल नहीं उतारा जा सकता। इस कर्ज को हम पूरी ज़िंदगी भर चाहें तो माँ और बाप के कर्ज को उतार नहीं सकते। सॉरी, ये सब बोलते हुए मेरी आवाज़ ज़रा थोड़ी सी गड़बड़ा गई क्योंकि मैं बहुत इमोशनल हूँ, अपने मदर और फादर से बहुत ज़्यादा अटैच भी हूँ। दूसरी बात करते हैं भाई बहन के बॉन्डिंग की, जो जिस बॉन्डिंग की वो बात कर रही हैं, यस, भाई बहन का बॉन्डिंग ऐसा होना चाहिए कि वो ताउम्र वो एक दूसरे के साथ में ऐसे ही चलते रहें। और ठीक है, बचपन में लड़ाई झगड़े होते हैं, एक दूसरे की खींची खिंचाई की जाती है, लेकिन उसके बाद में भी उनका जो प्यार होता है वो अटूट प्यार होता है। अल्लाह करे सभी भाई बहनों में इस तरीके का कायम रहे। लेकिन अब यहाँ की बात करते हैं, अरे जो डब्बा जी हैं, आपको आपकी भाभी ने क्या नहीं दिया, आपके भाई ने क्या नहीं दिया, आपको सब तरह से आज जिस मुकाम पे हैं आप, वो उन्हीं की वजह से हैं, उन्हीं के नाम से हैं, उन्हीं की video चला चला कर हैं, उन्हीं का नाम ले लेकर हैं। शुरुआत में जितनी video आपने बनाई उसका हर टाइटल आप देख लीजिए, भाभी भाई भाभी भाई, इनमें से किसी ना किसी एक का नाम होगा या दोनों का नाम होगा। तो ऐसे में आप भाई की यहाँ पे तारीफ़ कर रही हैं और एक साल से जिस तरीके से आपने भाभी को पूरी तरीके से वैम्प बना दिया है, ये कहाँ की बात हो गई? ये भाभी वही भाभी है जिसने आपका सारा सारा रंग रूप निखारा, आपको ये इस लायक बनाया, आपको इंडस्ट्री में थोड़ी पहचान मिली और आप व्लॉगिंग में कम से कम आ पाई, उनको दिखा दिखा कर आ पाई। उसने तुम्हारा हर काम किया। इवन then वो जो शादी जैसी भी अरेंज करी थी, पूरी मेहनत करी, एक पैर पर इधर से उधर भाग कर, मौधा मुंबई और जो भी कहाँ जहाँ भी था सब कुछ किया। और आपने एक साल में उसको ट्रोल करने का कोई मौका नहीं छोड़ा, कोई मौका नहीं छोड़ा। यहाँ तक कि बात करते हैं उसकी, जब ये शादी के बाद में ड्रेस के ऊपर बात हुई तो आपकी इतनी ज़्यादा ट्रोलिंग हुई आपकी भाभी की, आपने एक बार स्टैंड नहीं लिया। जबकि अगर कोई भी बात होती है तो आप फ़नी के साथ आके जो है video बना देती हैं कि ऐसा बोला जा रहा है, ऐसा बोला जा रहा है, फ्रेंड्स ऐसा नहीं होता, दिल पे लगता है, रोना जोना दिखा दिया, सब कुछ कर दिया। क्या उसके दिल पे नहीं लगा होगा? तो आप किस तरह के रिलेशंस की बात कर रही हैं? यही तो मैं कह रहा हूँ कि ये जो फैमिली है, एक दूसरे का प्यार और ये सब जो है दिखाने के सामने आ गई है। अब अब जो है अगर इस वाले व्लॉग की बात करें, इसमें आपको अम्मी दिखाई देंगी, इसमें आपको गिज़ा दिखाई देगी, इसमें आपको गेहान दिखाई देगा, आपको फैमिली का हर मेंबर इस व्लॉग में दिखाई दे रहा है। धीरे धीरे करके फैमिली के सारे मेंबरों को लाकर उनको लिए ये दिखाया जाता है, ये दिखाने की कोशिश की जा रही है कि ये फैमिली कितनी एक है और कितने प्यार से सबसे रहती है। हम ये जानते हैं बहुत अच्छी तरीके से, इन एक दो व्लॉगों को छोड़ दो तो उससे पहले आप किस तरह से होते, आपके अलग ही अलग व्लॉग बनते थे, उनसे कोई मतलब नहीं था, और उनके व्लॉग अलग बनते हैं, आपके व्लॉग अलग बनते हैं, कोई एक दूसरे के व्लॉग में ज़्यादा दिखाई नहीं देता। इससे पहले मैं तीन साल पहले का एक व्लॉग देख रहा था जिसमें वाकई में फैमिली में प्यार था, पॉजिटिवनेस थी और पॉजिटिव वाइब थी, यानी कि मिलजुल कर इतना ज़्यादा काम हो रहा था कि अम्मी ने जो आटा गूंदा और उसके जो है मैडम ने थेपले बनाए और बाकी चीज़ें बनाई सब फैमिली के लिए। और उसी व्लॉग में वो ये कहती हैं कि मेरे को तो इसी से ज़्यादा खुशी होती है कि मैं फैमिली के लिए सब कुछ बनाती हूँ और सबको बहुत ज़्यादा शौक़ से खाना पड़ता है, सॉरी खाते हैं वो, तो जो खुश होते हैं वो तो उसी से मेरे को बहुत ही अच्छा खुशी मिलती है। वहाँ पर एक ना फैमिली का एक बॉन्ड दिखाई देता था और आपस में कुछ ऐसा नहीं दिखाई देता था। और अब अब तो सिर्फ खींच तान के एक दूसरे के पास में आने की कोशिश की जा रही है, जो साफ दिखाई देती है सिर्फ और सिर्फ ये जो शो चल रहा है झलक ने, तो झलक ने कम से कम दिखाने के लिए इनकी फैमिली को थोड़ा सा एक कर दिया है, या फिर ये के लिए एक करने की कोशिश कर रही जा रही है। यहाँ पर कहते हैं कि पापा जो है वॉक करने का टाइम है और इस टाइम वॉक करते हैं, और जो इनके डी भैया हैं वो जो है उनके साथ वॉक करा रहे हैं उसको। दूसरी तरफ ये कहा जाता है कि राजा बेटा, राजा बेटा, कभी राजा बेटा किसी भी छुट्टी में पिता के साथ में वॉक करता हुआ दिखाई दिया आपको? नहीं। किसी भी छुट्टी में उनके साथ में टाइम स्पेंड करता हुआ दिखाई दिया? नहीं। किसी भी छुट्टी में उनके साथ खाना खाता हुआ या कुछ भी ऐसा करता हुआ दिखाई दिया? नहीं। कभी उनकी जो दवाई और या फिर उनके लिए जो और हेल्प होती है, उनकी फिजियोथेरेपी होती है, थोड़ा बहुत पैरों में भी उनके है, तो वो ये सब करता हुआ क्या दिखाई दिया? नहीं। राजा बेटा का खिताब जो है बस ज़बरदस्ती जड़ दिया गया है सिर्फ उस घर में रखने के लिए। यहाँ तक कि खाना भी मैडम नीचे से आता है, आप उस उनको खाना नहीं खिलाती हैं। और कुल मिला के ये है कि राजा बेटा वाला जो ये खिताब है ना, ये बस कहने के लिए ही है। चौदह साल हो गए हैं मैडम को ऐसा वो केक कटवाने के लिए आए हैं। चौदह साल हो गए हैं, किसमें हो गए? टीवी इंडस्ट्री में हो गए हैं। भाई चौदह साल हो गए, आप पहले थे थे।
लेकिन अभी तो आप पिछले कई सालों से तो आप बिल्कुल नदारत हैं, आपने एक्टिंग और ये सब चीज़ें करनी छोड़ दी है, यानी कि प्रोफेशनल लाइन को बिल्कुल ही बाय बाय कह दिया है। हाँ, वास्तविक ज़िंदगी में ज़रूर आपने एक्टिंग करनी शुरू कर दी है, आपके व्लॉग्स वगैरह में यही सब दिखाई देता है। तो चलिए एंड करते हैं पॉडकास्ट का, मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। ये पॉडकास्ट आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। खुश रहिए, अपने लोगों का ख्याल रखिए। थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया।